दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Educationkey86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। एक और नई वैकेंसी के अपडेट लेकर आए हैं आप लोग के लिए, जहां पर कुल स्वीकृत पद जो है 8000 से भी ज़्यादा है और इस बार नई बहाली जो होने वाली है ये 4108 पदों पे होने वाली है। कुछ बैकलॉग्स की सीटें भी जोड़ी जाएंगी। तो देखते हैं कुल कितनी पदों की वैकेंसी आ रही है। तो सबसे पहला सवाल तो यही बनता है कि सर ये कौन से विभाग से वैकेंसी आ रही है। तो बिल्कुल आपको बता दें कि बिहार राज्य के विश्वविद्यालयों में आप assistant professor की पोस्ट के लिए रिक्रूट होने वाले हैं। क्या है एलिजिबिलिटी, ये सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखिएगा। पहले खबरों पे चलते हैं। जो भी छात्र हमारे YT Education के एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए हैं वो डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। यहाँ से आपको जो है कुछ इंपॉर्टेंट जो है आपको यहाँ पे टेस्ट सीरीज देखने जा रहा है। जैसे कि अगर आप बिहार में शिक्षक बहाली की तैयारी कर रहे हैं तो माध्यमिक शिक्षक के लिए यहाँ पे आप आकर जो है 409 टेस्ट दे सकते हैं। इसके अलावा फुल मॉक टेस्ट भी यहाँ पे इंक्लूड है। प्राथमिकी के लिए देना चाहते हैं तो उसके लिए 290 टेस्ट यहाँ पे इंक्लूड किए गए हैं। साथ ही साथ इसमें जो आपको टेस्ट सीरीज दिए गए, प्रीवियस ईयर का पेपर है, चैप्टर टेस्ट है, करंट अफेयर है, पी, पी वाई क्यू है, यानी कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, ये सब कुछ इंक्लूड करके इस टेस्ट के फॉर्मेट में दिया गया है। आप जाके इसको देख सकते हैं। या फिर इलेवन ट्वेल्थ के लिए आप अगर चाहते हैं यहाँ पर तैयारी करना तो उसके लिए भी यहाँ पे जो है सेट प्रैक्टिस दिया गया है। 477 सेट प्रैक्टिस है, विथ डिस्कशन मिलेगा हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही भाषाओं में, यानी कि बाइलिंगुअल आपको ये टेस्ट सीरीज मिलेंगे। तो आप अभी जाके इसको देख सकते हैं और ले सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि बिहार एसआई की तैयारी कर रहे हैं आप लोग, तो यहाँ पे चैप्टर वाइज जो है आप लोग को मॉक टेस्ट भी दिया गया है। यहाँ पे टोटल 63 मॉक टेस्ट है, चैप्टर वाइज 22 फुल मॉक टेस्ट है और प्रीवियस ईयर का पेपर भी यहाँ पे इंक्लूड करके दिया गया है। तो आप देखिए यहाँ पर जाके इन सभी टेस्ट को ले सकते हैं। बिहार एसआई के लिए भी मॉक टेस्ट है। जैसे ही आप एप्लीकेशन पे जाएंगे आपको कुछ इस तरह से जो है ये आपको दिखेंगे। आप उन सभी को टेस्ट के फॉर्मेट में देख सकते हैं और इसका विथ डिस्कशन दिया गया है, बाईलिंगुअल दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, इसको ले सकते हैं यहाँ से। फिलहाल आपको बता दें कि यहाँ पे जो भी छात्र आएंगे वो ये वाला जो है बिहार दरोगा का सेट अगर देखेंगे तो यहाँ पे सिर्फ पीडीएफ मिलेगा आपको। लेकिन अगर आप यहाँ पे बिहार दरोगा के लिए ये सेट लेते हैं तो यहाँ पे टेस्ट प्रैक्टिस सेट आपको यहाँ पे मिलेंगे। यहाँ पे आपको टेस्ट प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, ये वाला जो सेक्शन है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ से लेकर देख सकते हैं। चलिए आप खबरों पे आते हैं दोस्तों। तो आज की खबरों में देखें तो 26 तारीख का ये अपडेट है, जहां पर आप लोगों के लिए 4108 assistant professor की नई बहाली का अपडेट दिया गया है। यहाँ पे आपको बता दें कि बैकलॉग की भी वैकेंसीज को जोड़ा जाएगा। टोटल अगर रिक्तियों का अगर हम बहाली की बात करें तो 3353 है और 755 यहाँ पे है बैकलॉग की वैकेंसीज। तो कुल जोड़कर यहाँ पे जो है अभी 4108 assistant professor की बहाली आने वाली है। चलिए इस खबर को समझते हैं और यहाँ पे क्या एलिजिबिलिटी है वो भी समझने का हम कोशिश करते हैं।
देखिए, पहले से यानी कि पूर्व में 4638 पदों पर बहाली होनी थी, जिसमें कि 27 विषयों में अभी तक बहाली हो चुकी है। यहाँ पर देखा जाए तो बिहार राज्य के विश्वविद्यालय सेवा आयोग की तरफ से, चूंकि मैंने आयोग का नाम नहीं बताया था, यहाँ पे देखिएगा विश्वविद्यालय सेवा आयोग की ओर से 2020 में जारी बहाली के विज्ञापन के आरक्षण के रोस्टर तैयार करके यहाँ पे ठीक से नहीं होने के मामले में मामला कोर्ट में गया हुआ था। जी हाँ, पटना हाई कोर्ट के मामले जब पहुंचे तो वहां से एक ऑर्डर आया कि आप इस चीज़ का एक रोस्टर तैयार करें और फिर से तैयार करें और वहां पे जो है एग्ज़ाम लेने का कोशिश करें। तो हाईकोर्ट ने रोस्टर पर फिर तैयार करने का आदेश दिया। फरवरी में यह आदेश दिया गया था। इसके आधार पर रोस्टर में संशोधन भी किया गया, आयोग को उपलब्ध कराया गया है। अभी अब राज्य के विश्वविद्यालयों में assistant professor के संशोधित रोस्टर के बैकलॉग के करीब 755 और वर्तमान में तैंतीस सौ तिरपन रिक्तियों को यानी कि कुल 4108 रिक्तियों के पदों पर बहाली होगी। यहाँ पे हालांकि बहाली कोर्ट के आदेश के बाद ही होगी और ये मामला अभी भी कोर्ट में है। यहाँ पे जो कि अपडेट आ चुका है इसको लेकर, यहाँ पे आपको बता दें कि हालांकि बहाली जो है कोर्ट के आदेश के बाद ही होगी और आयोग ने इसको लेकर पूरी प्रक्रिया और व्यवस्था को स्पष्ट भी किया है। आयोग के सचिव ने यहाँ पे सूचना जानकारी दी है कि वर्ष 2020 में बावन विषयों में करीब 4638 पदों पर बहाली के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। इसमें 27 विषयों में assistant professor का चयन भी हो चुका है। बाकी बचे विषयों में यहाँ हाईकोर्ट के आदेश का इंतजार हो रहा है। तो इन बचे हुए पदों पर आरक्षण को रोस्टर को लेकर संशोधित किया जाएगा और जो कि आयोग के प्राप्त होगा। यहाँ पे आयोग को जैसी प्राप्त होगा ये कुल वैकेंसी 4108 पदों पर बहाली की प्रक्रिया लेगी यहाँ पर, जिनमें कि कुछ बैकलॉग की वैकेंसी जोड़ी जाएगी और नई रिक्तियों को जोड़ा जाएगा। आयोग ने कहा है कि हाईकोर्ट के आदेश के बाद इन रिक्तियों की बहाली का प्रक्रिया भी यहाँ पर किया जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि 4108 जो है assistant professor की वैकेंसी आ रही है, ये राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग की तरफ से जारी की जाएगी और ये वैकेंसी का अपडेट जल्द ही आप लोग को देखने को मिल सकता है। मोस्ट प्रॉब्ली ये बताया जा रहा है कि आपको दिसंबर लास्ट तक जो है इसकी नियुक्तियों के बारे में अपडेट आ सकता है। और यहाँ पे आपको बता दें कि जो 25% बैकलॉग की रिक्तियाँ रखनी थी, हाईकोर्ट ने डॉक्टर आमोद प्रबोध बनाम सरकार आयोग के केस में कोर्ट से यह इस फरवरी में ही बहाली की प्रक्रिया को रोक लगाया था और कहा था कि यहाँ पे आरक्षण के रोस्टर का सुधार किया जाए। आमोद प्रमोदी जो कि आरक्षण रोस्टर का पालन सही ढंग से नहीं होने के मामले को उठाया था इन्होंने, कोर्ट के आदेश के बाद यहाँ पे उच्च शिक्षा विभाग के विद्यालय के विश्वविद्यालयों के फिर से रोस्टर तैयार करने को भी कहा गया है। टीएमबीयू टीएमबीयू भी संशोधन किया है यहाँ पर इस चीज़ को लेकर, जहाँ पर रजिस्ट्रार डॉक्टर गिरिजेश नंद कुमार ने कहा है कि रोस्टर में बैकलॉग की रिक्तियां भी यानी कि लगभग लगभग 25% जो है रखनी थी, लेकिन विश्वविद्यालय में सभी रिक्तियों को बैकलॉग में ही तैयार करके दे दिया गया था। इसे संशोधित किया गया।
और अब जल्द ही विभाग को भेजा जाएगा। तो ये कोर्ट का तो आदेश आ ही चुका है, अब जल्द ही विभाग को ये सारी चीज़ें भेजी जाएंगी और आयोग को है, आयोग जो है इनमें रोस्टर की तैयारी करके जो है assistant professor की बहाली ले सकेगा। संशोधन के बाद अगर देखा जाए तो कुल अभी स्वीकृत पद जो है 8603 थे, जिसमें कि अभी कार्यरत शिक्षक हैं कितने, तो 4495। अब यहाँ पे जो है रिक्तियाँ कितनी बची हैं तो 4108 हैं, जो कि बैकलॉग की वैकेंसी यहाँ पे जो है एससी में दो सौ छियानवे है, एसटी के लिए उनचालीस है, ईबीसी के लिए दो सौ निन्यानवे है, बीसी के लिए सात छिहत्तर है और ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर पैंतालीस है। तो यहाँ पे डब्ल्यूबीसी के लिए तो यहाँ पे देखिएगा तो ये जो है टोटल वैकेंसी मिलाकर 4108 पदों की वैकेंसी हो रही है और जहाँ पर रिक्तियों की संख्या यहाँ पर जारी की गई है। तो दोस्तों एक खबर थी जो कि हमें आप तक साझा करनी थी इस वीडियो के माध्यम से। आप भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और जल्द से जल्द ये बहाली की प्रक्रिया शुरू होगी। अब यहाँ पे एलिजिबिलिटी की बात करेंगे हम यहाँ पे, तो इसमें जो है आपका ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। इसके अलावा जो भी छात्र मास्टर्स कर रखे हैं, है ना, और जो नेट क्वालिफाई होते हैं, है ना, नेट का एग्ज़ाम होता है जो कि एनआईसी के तहत होता है यहाँ पे, तो जो नेट या यहाँ पे एग्ज़ाम देकर क्लियर कर रखे हैं यहाँ पे, वो छात्र यहाँ पे एलिजिबल होते हैं assistant professor के इस पोस्ट के लिए। बाकी जो भी ऑफिशियल जानकारी आती है हम आप तक साझा करेंगे अपने वीडियो के माध्यम से कि इसके लिए और और क्या-क्या यहाँ पे एज क्वालिफिकेशन है और साथ ही में यहाँ पे कब तक ये बहाली की प्रक्रिया ली जाएगी। जब तक ये ऑफिशियल डाटा नहीं आ जाता है, हाईकोर्ट जो है आदेश जो दिया है आयोग को, यहाँ पे उस आयोग के जरिए जो है नोटिफिकेशन नहीं भेज दिया जाता है, तब तक ये मामला जो है अभी भी अटका हुआ है। लेकिन ये जैसा कि पता चल पा रहा है दिसंबर महीने के लास्ट तक जो है ये assistant professor की बहाली आने वाली है। तो करीब करीब 4108 पदों की वैकेंसी का ये अपडेट आ सकता है आप लोग के लिए। तो जो भी अपडेट आएगा हम आप तक साझा करेंगे अपने वीडियोस के माध्यम से। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।